हर कोई चाहता है कि जब वह सुबह सवेरे उठे तो उसकी स्किन भी खिली खिली रहे, ना कि डल होकर सोती ही रहे। अच्छी और दमकती त्वचा हर किसी का सपना होता है। इसके लिए लोग कई तरह के नुस्खे अपनाते हैं, लेकिन कई बार गलत तरीके से अपनाने की वजह से उसके रिजल्ट भी बुरे आ जाते हैं। तो आज हम आपको स्किन पर निखार लाने का एक ऐसा आसान और देसी उपाय बताएंगे कि आपकी खूबसूरती में चार चांद लग जाएंगे। जी हाँ, आप अपने घर में मौजूद कच्चे दूध से अपने स्किन को चांद की तरह दमकाने में कर सकते हैं। इसमें मौजूद विटामिन, पोटेशियम, बायोटिन, कैल्शियम चेहरे के दाग धब्बों को दूर करने में मदद करते हैं और साथ ही काफ़ी ज़्यादा फायदा देते हैं। कच्चे दूध को आप रात में सोने से पहले इस्तेमाल करते हैं तो सुबह सवेरे आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट और खिली खिली रहेगी। नाइट के रूटीन में दूध को कैसे इस्तेमाल करना है, चलिए इस वीडियो में हम आगे बताते हैं। कच्चे दूध को आप क्लींजर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर लोग अपनी त्वचा को साफ करने के लिए बाहर से क्लींजर खरीद के लाते हैं, लेकिन अगर आप इसकी जगह पर कच्चे दूध का इस्तेमाल करें तो यह नेचुरल होने के साथ साथ बेस्ट क्लींजर का भी काम करेगा। इसमें किसी तरह का केमिकल भी नहीं होता है। कच्चे दूध को क्लींजर की तरह इस्तेमाल करने से चेहरे का तेल, धूल, मिट्टी सब कुछ आसानी से हट जाता है। इसलिए क्लींजर के रूप में आप बाहर से क्लींजर खरीदने की बजाय आप कच्चे दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा है, कच्चे दूध को मेकअप रिमूवर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको लगभग दो चम्मच कच्चा दूध फ्रिज में रख लेना है। ठंडा होने के बाद इसे कॉटन बॉल की मदद से चेहरे पर लगाना चाहिए। इसे चेहरे की गहरी सफाई होगी और किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं होगा। तीसरा है कि आप इसे मॉइस्चराइजर के रूप में भी लगा सकते हैं। दूध में vitamin A, biotin, lactic acid, protein मौजूद होता है, जिसकी वजह से यह स्किन को पर्याप्त पोषण देता है। दूध में कई तरह के नेचुरल मॉइस्चराइजर के गुण पाए जाते हैं। रात में सोने से पहले चेहरे पर दूध की मलाई लगाकर सोने से स्किन को बेहतरीन हाइड्रेशन मिलता है। हर रात सोने से पहले दूध या फिर मलाई को मॉइस्चराइजर की तरह लगाकर सोना चाहिए। सुबह उठने के बाद ठंडे पानी से चेहरों के साफ कर लें। इससे आपकी स्किन से जुड़ी कई समस्याएं भी दूर हो जाएगी। चौथा है, आप टोनर का तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। लोग अपने चेहरे की स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए तरह तरह के टोनर का इस्तेमाल करते हैं। इन सब में सबसे अच्छा मिल्क टोनर माना जाता है। इसके लिए एक स्प्रे वाली बोतल में कच्चे दूध को भरना है, फिर चेहरे पर स्प्रे करना है। इस चेहरे को पर्याप्त पोषण देता है और ये अंदर से भी healthy होता है। पांचवा है, कच्चा दूध का फेस मास्क बनाकर लगा सकते हैं।
चेहरे को चमकदार बनाने के लिए दूध का फेस मास्क सबसे बेस्ट माना जाता है। इसके लिए करीब एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी में कच्चा दूध मिलाना है और चेहरे पर लगाकर 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देना है। कुछ समय बाद साफ पानी से चेहरे को साफ कर लें। कच्चे दूध का फेस मास्क चेहरे की झुर्रियों को खत्म करता है और एजिंग की समस्याओं से भी छुटकारा दिलाता है। इसके इस्तेमाल से डल स्किन पर ग्लो आ जाता है। अगर आप सुबह सुबह खिला खिला स्किन चाहते हैं तो रात को सोने से पहले चेहरे पर कच्चे दूध का इस्तेमाल जरूर करें। अगर आप कच्चे दूध का इस्तेमाल इन तरीकों से करते हैं तो आपकी स्किन बेहद ही healthy दिखेगी और खिली खिली रहेगी।